तो अब हम लोग पढ़ने वाले हैं Chemical properties of Alcohol. अब जो Chemical properties of Alcohol होती है वो सपोज करो हमारे पास एक अल्कोहल का मॉलिक्यूल है, ठीक है। इसकी Chemical प्रॉपर्टी कितने टाइप की हो सकती है पहले हम वो, हम लोग वो समझ लेंगे, क्योंकि अल्कोहल में ओ एच बॉन्ड होता है, ठीक है, ओ एच बॉन्ड ब्रेक होता है, तो ऐसी Chemical प्रॉपर्टी होती है जहाँ पर किसका क्लीवेज होता है, ओ एच बॉन्ड का क्लीवेज होता है। तो पहली जो Chemical प्रॉपर्टी है वो है reaction involving the cleavage of O H bond, ठीक है, इस वाली ऐसी रिएक्शन जहाँ पर ओ एच बॉन्ड ब्रेक होगा, और यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन होगा ऑक्सीजन है, तो ऐसी रिएक्शन भी होती है जहाँ पर कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड ब्रेक होता है, तो इसकी भी Chemical प्रॉपर्टी हम लोग डिस्कस करेंगे। और ऐसी रिएक्शन भी होती है जहाँ पर ओ एच बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड या ओ एच ग्रुप और एल्काइल ग्रुप दोनों के दोनों केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे reaction involving the cleavage of O H bond, ठीक है। इसमें जो फर्स्ट आता है वो आता है एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल, यानी reaction with metal, active metals. Active metals क्या होते हैं, जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स होते हैं, जैसे सोडियम, पोटेशियम, ठीक है, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, इस टाइप की मेटल्स। अब क्या होता है कि, अ, एसिडिक कैरेक्टर, अब देखो होता क्या है, सपोज करो कोई सा हमारे पास कोई कंपाउंड है, सपोज करो हमारे पास कंपाउंड है ए, कोई कंपाउंड है वो एसिडिक इन नेचर है, ठीक है। जैसे हमारे पास ये अल्कोहल है, ये अल्कोहल ये एसिडिक इन नेचर है। एसिडिक इन नेचर का मतलब क्या है कि ये एच प्लस देगा, कि ये एच प्लस देगा, तो हमको पता कैसे चलेगा, कौन सी रिएक्शन के थ्रू पता चलेगा, हमको कैसे पता चलेगा? अगर ये एसिडिक होगा तो हम लोग इसकी रिएक्शन, अल्कोहल की रिएक्शन क्या कर देंगे, एक्टिव मेटल्स के साथ करा देंगे, जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, इनके साथ करा देंगे इसकी रिएक्शन। अगर इसके सॉल्यूशन के अंदर से हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है, क्या होती है, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है, ठीक है, तो कन्फर्म ये जो सॉल्यूशन है, जिसका जिसी, जिस कंपाउंड का भी सॉल्यूशन है, ये एसिडिक इन नेचर होगा, ठीक है। तो इसलिए पहली जो Chemical प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ते हैं एसिडिक नेचर ऑफ, यानी एसिडिक कैरेक्टर ऑफ अल्कोहल, ठीक है। तो क्या बोलता है, Alcohols are weakly acidic in nature and reactive with active metal such as sodium, potassium, magnesium, aluminium to liberate hydrogen gas. जैसे हाइड्रोजन गैस लिबरेट, लिबरेट हो जाती है तो इससे कंफर्म हो जाता है कि जो भी कंपाउंड हमको गिवन था वो क्या था, एसिडिक इन नेचर था। देखो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस लिबरेट कर दी अल्कोहल ने, जैसे हमने मेटल के साथ रिएक्शन कराया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जैसे अल्कोहल हमारे पास है, एथेनॉल है, इसकी रिएक्शन हमने करा दी सोडियम के साथ करा दी, सोडियम के साथ जैसे इसकी रिएक्शन कराई तो क्या हुआ, यहाँ से, यहाँ से एच टू, दो एच है ना, दो एच यहाँ से लिबरेट हो जाएंगे एच टू गैस के फॉर्म में, और यहाँ जो एन ए है, दो एन ए, वो यहाँ पर लग जाएंगे, तो ये एल्कोक्साइड और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाती है, ठीक है। मैग्नीशियम के साथ कराएंगे तो मैग्नीशियम की ज़रूरत क्या होती है, मैग्नी यहाँ पर क्या है, एक सोडियम को एक हाइड्रोजन की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि दोनों की वैलेंसी एक होती है, जबकि मैग्नीशियम की वैलेंसी दो होती है तो एक मैग्नीशियम को कितने हाइड्रोजन की ज़रूरत पड़ती है, दो की, तो इस, इसको तो हमने दो से बैलेंस करके इसको सिर्फ एक से, सिर्फ ये एक ही है, ठीक है। अब हमको ये देखना है कि जो Alcohols होते हैं, हमने देख लिया कि एसिडिक नेचर होता है क्योंकि वो H two, sorry, H plus ion देते हैं। अब एच प्लस आयन क्यों देते हैं हमको वो भी देखना है कि जो एसिडिक नेचर होता है अल्कोहल का वो क्यों होता है। तो ये भी बहुत सिंपल है, जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल है आर ओ एच, ठीक है। आर ओ सी अल्कोहल है, जो अल्कोहल में जो ऑक्सीजन होता है क्या होता है, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है किसके कंपेयर में, हाइड्रोजन के कंपेयर में होता है। तो ये क्या करता है, जो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है वो क्या करता है, कभी भी शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो इलेक्ट्रॉन शेयर होंगे, उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, अपनी तरफ विड्रॉ करेगा, जिससे इस हाइड्रोजन और ये वाला जो बॉन्ड है ना, ओ एस बॉन्ड, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ चले जाएंगे तो जैसे स्प्रिंग खींचती है ना, स्प्रिंग खींच जाती है, बॉन्ड वीक हो जाता है। तो यहाँ से जैसे ही ऑक्सीजन हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा या इस बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, तो ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा। और वीक होगा तो ईजिली ब्रेक, बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, और ब्रेक होगा तो ईजिली एच प्लस दे देगा। इसलिए क्या होता है, जो एल्कोहल्स होते हैं एसिडिक इन नेचर होते हैं। पूरे का पूरा रीजन यहाँ पर थ्योरी में समझा रखा है। यस, ठीक है। अब हमको कंपेयर करना है, हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल भी होता है, सेकेंडरी अल्कोहल भी होता है और टर्सरी अल्कोहल भी होता है। उसमें सबसे ज़्यादा एसिडिक होता है वो होता है प्राइमरी अल्कोहल। उसका रीजन क्या है, क्योंकि टर्सरी अल्कोहल में क्या होता है, थ्री एल्काइल ग्रुप होते हैं। ये देखो थ्री एल्काइल ग्रुप, और एल्काइल ग्रुप क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होते हैं, यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, एक एल, तीन के तीन एल्काइल ग्रुप मिलकर इस, इस कार्बन की तरफ इलेक्ट्रॉन को धकेलेंगे या डोनेट करेंगे, तो ये कार्बन क्या करेगा, यहाँ को इलेक्ट्रॉन दे देगा, और ये ऑक्सीजन और एच के बीच का जो बॉन्ड है उसकी तरफ क्या होंगे, ऑक्सीजन और एच की जो ऑक्सीजन और एच के का बॉन्ड है इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन, ये तीन के तीन एल्काइल ग्रुप ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देंगे, जिससे ओ एच बॉन्ड क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। स्ट्रॉन्ग हो जाएगा तो बॉन्ड इजीली ब्रेक नहीं होगा, तो इजीली एच प्लस नहीं मिलेगा यहाँ से, ठीक है। जबकि वन डिग्री में क्या है, सिर्फ एक ही एल्काइल ग्रुप है, तो एक ही एल्काइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन देगा तो ओ एच बॉन्ड स्ट्रॉन्ग तो होगा, पर इनके में इसमें तीन एल्काइल ग्रुप है, इसके कंपेयर में ओ एच बॉन्ड यहाँ पर क्या होगा, थोड़ा सा वीक होगा, तो इजीली ब्रेक हो जाएगा, एच प्लस इजीली दे देगा। और जो एच इजीली एच प्लस देता है वो क्या होगा, स्ट्रॉन्गर एसिड, यानी वो ज़्यादा एसिडिक होगा, वो एच प्लस इजीली डोनेट कर देगा, ठीक है। पूरा एक्सप्लेन किया यहाँ पर। तो ये हो गया हमारा कौन सा रिएक्शन विद एक्टिव मेटल्स। और नंबर टू है reaction involving the cleavage of both alkyl and hydroxyl group, जहाँ पर एल्काइल ग्रुप और हाइड्रोक्सिल ग्रुप दोनों के दोनों इन्वॉल्व होंगे रिएक्शन वाली कौन सी है, इसमें आप देख सकते हैं डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम के एग्जामिनेशन के हिसाब से। डिहाइड्रेशन मतलब डिहाइड्रेशन मतलब क्या होता है, लॉस ऑफ वाटर। अगर एल्कोहल के मॉलिक्यूल से हम एच टू ओ निकाल दें तो उसको क्या बोलते हैं, लॉ डिहाइड्रेशन उसको बोलते हैं, ठीक है। डी मतलब रिमूव होना, हाइड्रेशन मतलब एच टू का रिमूव होना। होता कैसे है, सपोज करो हमारे पास कोई सा एल्कोहल है, एल्कोहल को हमने क्या करना है, हीट करना है। कितना टेम्परेचर पर, फोर फोर थ्री, चार सौ तैंतालीस केल्विन टेम्परेचर पर इसको हीट करना है। किसकी प्रेजेंस में, in the presence of H two S O four, concentrated H two S O four. तो होता क्या, एलिमिनेशन रिएक्शन होती है। एलिमिनेशन मतलब क्या होता है, जहाँ पर ओ एच जिस कार्बन से जुड़ा, ये कार्बन है, इसको बोलते हैं अल्फा कार्बन, और अल्फा कार्बन से जुड़ा दूसरा कार्बन क्या होता है, बीटा कार्बन होता है। तो अल्फा कार्बन से ओ एच बाहर हो जाएगा और बीटा कार्बन से एच निकल जाता है। इसको एच टू बाहर हो गया तो डिहाइड्रेशन हो गया, देखो एच टू लिखा हुआ है इधर, ठीक है। जब अल्फा से ओ एच और बीटा से एच निकलता है तो यहाँ पर क्या होता है, अल्फा और बीटा के बीच में डबल बॉन्ड बन जाता है। जब मैकेनिज्म आप लोग पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कैसे बनता है डबल बॉन्ड। तो जैसे एल्किन बन जाता है, तो याद रखना कभी भी अगर एल्कोहल का डिहाइड्रेशन होता है तो क्या बनता है, एल्किन एज ए प्रोडक्ट बनता है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल ये लिखा हुआ है, एथेनॉल लिया हुआ वही कर रखा है अल्फ़ा बीटा, बीटा से एच निकालो और अल्फ़ा से ओ एच निकालो तो सी एच टू और इनके बीच में क्या होगा, डबल बॉन्ड बन जाता है, ठीक है। सेम ये साइक्लोहेक्सेनॉल है, साइक्लोहेक्सेनॉल के रिएक्शन किससे किसकी प्रेजेंस में कराने हमने, इसको बोलते हैं पैराटोलुइन सल्फोनिक एसिड। ये भी क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है। तो इसको सिंपल क्या बोलेंगे, इस कार्बन को अल्फ़ा कार्बन, अल्फ़ा कार्बन से जुड़ा दूसरा कार्बन क्या होता है, बीटा कार्बन, अल्फ़ा से एच निकलेगा, बीटा से ओ एच निकलेगा, अल्फ़ा बीटा के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा एच टू, ठीक है। अब हमको देखना है कि इसकी मैकेनिज्म आखिरकार डिहाइड्रेशन कैसे होता है, एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा जाता है, तो हम लोग डिहाइड्रेशन ऑफ एथेनॉल देखते हैं, ठीक है। तो सिंपल क्या है, हमने करना क्या है, क्योंकि एसिड की प्रेजेंस में डिहाइड्रेशन हो रहा है, तो पहला स्टेप में क्या होगा, जो हमने एथेनॉल लिया है उसका प्रोटोनेशन कर देंगे, मतलब उसमें उसमें रिएक्शन करा देंगे H two S O four की, और H two S O four क्या करेगा, एच प्लस देता है क्योंकि एसिड होता है, ठीक है। तो H two S O four से ही एच प्लस आया है, याद रखना। तो पहले स्टेप में क्या होगा, एथेनॉल में जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के बाद दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, एच पॉजिटिव पर अटैक करेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा, ये एच यहाँ जुड़ जाएगा, यहाँ पर जुड़ गया एच, और क्योंकि लोन पेयर डोनेट कर रहा है तो ये ऑक्सीजन पर क्या आएगा, प्लस चार्ज आएगा, ठीक है। ये वाली लोन पेयर यहाँ पर अभी भी वैसे ही होंगे, यहाँ पर दिखा सकते हैं, क्योंकि ज़रूरत नहीं है तो नहीं दिखा रखा मैंने, ठीक है। तो ये हो गया क्या होगा, प्रोटोनेशन ऑफ अल्कोहल, मतलब अल्कोहल में क्या हुआ, प्रोटोनेशन हो गया, मतलब प्रोटॉन जुड़ गया है, ठीक है। दूसरे स्टेप में प्रोटोने फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन, यह फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन कैसे ब्रेक होगा, कैसे बनेगा फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। अब क्या होता है, ऑक्सीजन और कार्बन है, इसके बीच का बॉन्ड है, ठीक है। जो एस होते हैं तो ऊपर नीचे होते हैं, तो कार्बन ऑक्सीजन के बीच के बॉन्ड क्या होता है, जो ऑक्सीजन होता है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा होता है, ठीक है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिव प्लस चार्ज आने से और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो क्या करता है, ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, इन दोनों के इलेक्ट्रॉन, बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, अपनी तरफ खींचेगा तो ये पॉजिटिव है, यहाँ से जैसे बॉन्ड इधर को इस तरफ शिफ्ट होगा तो ये न्यूट्रल बन जाएगा, एच टू बाहर, ठीक है, न्यूट्रल, और इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्योंकि बॉन्ड जैसे इधर को शिफ्ट हुआ तो ऑक्सीजन पर प्लस आया, ठीक है, प्लस तो पहले से था, यहाँ पर से इलेक्ट्रॉन यहाँ गए तो ये तो न्यूट्रल हो गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ गए तो किसने दिए, इस कार्बन ने दिए, जो इलेक्ट्रॉन देता है उस पर positive charge, carbocation. Third step क्या है कि जो ये हमारा ये है, यहाँ पर से बीटा वाला जो हाइड्रोजन है, बीटा हाइड्रोजन, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकालेंगे, ठीक है, तो यहाँ से ये ऐसे करने का है ये, ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, जैसे यहाँ पर डबल बॉन्ड बनेगा तो ये फिर से न्यूट्रल हो जाएगा, एच प्लस बाहर निकल जाएगा। अभी एच प्लस को कौन निकालता है आपको बता भी देता हूँ, H S O four negative निकालता है, क्योंकि स्टार्टिंग में हमारे पास क्या था, H S O four, H two S O four था, ठीक है, एच प्लस वहाँ से एक एच प्लस यहाँ चले गया तो क्या बचेगा फिर H S O four minus, तो ये एच प्लस को यही निकालता है ऐसे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डिहाइड्रेशन की मैकेनिज्म, ठीक है। अब डिहाइड्रेशन क्या होता है हमारे पास, एक तो हमने पढ़ा छोटी क्लास में भी पढ़ा होगा ये वाला डिहाइड्रेशन, पर ये जो पढ़, ये है जो डिहाइड्रेशन हम लोग P O C L three and pyridine की हेल्प से भी कर सकते हैं, ठीक है। फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड की प्रेजेंस, इसके स-, इसके थ्रू भी क्या होता है, डिहाइड्रेशन होता है। तो सिंपल हमने साइक्लोहेक्सेनॉल ले लिया, इसकी reaction P O C L three के साथ कराई तो क्या बन गया यहाँ पर, अल्फा बीटा में डबल बॉन्ड बन जाएगा यहाँ पर ये, ठीक है। इसकी मैकेनिज्म देखते हैं, सबसे पहले हमने P O C L three को ऐसे लिख दिया, ठीक है, क्योंकि P O C L three में फॉस्फोरस क्या होता है, ये जो P O C L three ये लुईस एसिड है, क्योंकि फॉस्फोरस में वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है। तो वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं तो यहाँ से लोन पे क्या करेंगे, उस वैकेंट डी ऑर्बिटल को अटैक कर देंगे और यहाँ से एक सेल को बाहर निकाल देंगे, सी एल माइनस बाहर हो गया, ठीक है। तो ओ और पी के बीच में बॉन्ड बन जाएगा, ओ और पी के बीच में बॉन्ड बन गया। ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन दिए तो ऑक्सीजन पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज आ गया। और दूसरे स्टेप में न्यूट्रल करना है इसको, तो न्यूट्रल करने के बाद क्या बन जाएगा, ओ, ओ तो ये वाला ऑक्सीजन ओ एच वाला ओ है, एक ओ यहाँ से बच जाएगा, O P C O C L two ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये गुड लिविंग ग्रुप होता है। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा हमारे पास, जो पिरिडिन हमने लिया, ये पिरिडिन जो फॉर्मूला हमने स्टार्टिंग में लिखा था, पिरिडिन ये होता है, ठीक है। पिरिडिन का काम क्या होता है, यहाँ से जो ये अल्फा है ये बीटा, बीटा प्रोटॉन निकालेगा यहाँ से, यहाँ पर डबल बॉन्ड बन जाएगा और ये बाहर निकल जाएगा, ठीक है।